जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। Chapter number nine post Gupta period. Last class हमने गुप्ता के बारे में पढ़ा था, विक्रमादित्य किसे कहते हैं, नालंदा डायनेस्टी किसने बनाई, ये सारी चीजें कवर कर ली हमने, ठीक है। अब पढ़ने वाले हैं पोस्ट गुप्ता में क्या हुआ, नदर साइड में क्या हुआ, साउदर्न साइड में क्या हुआ, सारी चीजें आज कवर करेंगे। इससे पहले मैं आपको इंस्क्रिप्शंस के बारे में पढ़ा देती हूँ, ठीक है। बहुत बार क्वेश्चंस पूछते कि इस इंस्क्रिप्शन में क्या था, तो एक जगह पे आप लिख लो। जैसे कि समुद्र गुप्ता जी की बात हुई है कौन कौन से इंस्क्रिप्शन में, समुद्र गुप्ता, ठीक है। समुद्र गुप्ता जी की बात हुई है, हमने देखा कि ईरान इंस्क्रिप्शन में मिला, इसी के साथ साथ हमने देखा इलाहाबाद पिलर में मिला, या फिर प्रयागराज पिलर बोल लो, इलाहाबाद स्टोन पिलर में मिला, एंड नालंदा कॉपर प्लेट में भी समुद्रगुप्ता जी का जिक्र है, यानी इनके बारे में लिखा गया है, बनाया गया है नालंदा कॉपर प्लेट, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे चंद्रगुप्ता सेकंड। चंद्रगुप्ता सेकंड जिनका जिक्र है मेहरौली के पिलर में, मेहरौली आयरन पिलर। यहीं पे नेक्स्ट आ जाता है सकंद्रा, सकंदा गुप्ता, ठीक है, सकंदा गुप्ता। इनके बारे में बात करूं तो जूनागढ़ रॉक में लिखा गया है, जूनागढ़ रॉक। इसी के साथ साथ भितारी पिलर में है एंड इंदौर स्टोन पिलर में भी जिक्र है, इंदौर स्टोन पिलर, ठीक है। यहीं पे अब बात कर लेते हैं बुद्ध गुप्ता के बारे में। इनका जिक्र मिलता है पहाड़पुर कॉपर प्लेट में, ठीक है। अभी तक इतना पढ़ा है तो इतनी इंस्क्रिप्शंस याद रखना। एक और वीडियो लाऊंगी जिसमें और भी सारे इंस्क्रिप्शंस पढ़ाऊंगी। अगर अब बात कर लेते हैं कुछ राइटर्स की, क्योंकि हमने इंस्क्रिप्शन पढ़ लिया तो इसके साथ इंपॉर्टेंट हो जाते हैं राइटर्स भी। तो पहले जैसे हम लिख लेते हैं आर्य भटिया। तो आर्य भटिया वाली जो बुक है तो ये भी आर्यभट्ट जी ने लिखी हुई है, ये सुन के समझ आता है, लेकिन अगर सूर्य सिद्धांता पूछ ले तो समझ नहीं आएगा। तो एक बार ये लिख लेते हैं सूर्य सिद्धांत, ठीक है, ये किसने लिखी है? तो बाय आर्यभट्ट जी ने लिखी है। यहीं पे नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि अगर पंचतंत्र पूछ ले तो वो विष्णु शर्मा जी ने लिखी है, हमेशा याद रखना। मेघदूतम ये किसने लिखी है? मेघदूतम ये लिखी है कालिदास जी ने। कालिदास जी ने बहुत सारी ऐसी बुक्स लिखी है जो कि इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसे कि मेघदू मेघदूतम हो गया, रघुवंशम हो गया, ये सारी चीजें लिख लेते हैं। रघु वंशम, फिर इसी के साथ साथ लिख लेते हैं कुमार संभाव, फिर आ जाते हैं एक ऋतु संहार, एंड एक और दो इंपॉर्टेंट है वो हो जाते हैं हमारे अभी अभिज्ञान शकुंतलम। इनकी स्टोरी एक बार मैं आपको बताऊँगी, बहुत ही अच्छी है। एंड स्टोरी सुन के ये फायदा होता है कि उनके राइटर का नाम भी याद आ जाता है और पिक्चर भी बनने लग जाती है दिमाग में कि हाँ इस बुक में ये ये हुआ था तो राइटर हमारे ये थे शकुंतलम, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट आ जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट कालिदास में हमारे मालवी अग्निमित्र, मालवी मालवी का अग्नि मित्र, ठीक है। अगर एक और चीज बताऊँ तो ये सारी चीजें हमारी हो जाती है कालिदास जी ने लिखी है, ठीक है। ये चीज हमें पता चल गया कि ये सारी बुक क्या है, कालिदास जी ने लिखी है। लेकिन अगर कोई पूछ ले कि फर्स्ट ड्रामा जो कालिदास की थी वो कौन है, तो वो हमारी हो जाती है मालवी मालवी का अग्निमित्र। तो ये हमारी थी फर्स्ट ड्रामा। लेकिन अगर मैं बोलूँ फर्स्ट पोएट्री कौन थी, तो फर्स्ट पोएट्री ये थी हमारी फर्स्ट पोएट्री ऑफ कालिदास, ये थी हमारी ऋतु संहार, ठीक है। यहीं पे और भी इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ लेते हैं, जैसे कि हो जाते शुद्राका जी ने लिखा था मरीच कटिका। तो अगर एग्जामिनर पूछ ले मरीच कटिका किसने लिखी थी, तो मरीच कटिका याद रहना चाहिए, ये लिखी थी शुद्राका जी ने। एंड यहीं पे पंचतंत्र मैंने बता दिया विष्णु शर्मा जी थे। कामासूत्र ये बुक किसने लिखी थी, तो ये बुक लिखी थी वत्सयाना जी ने, ठीक है। यहीं पे बात कर लेते हैं मुद्र राक्षस का, तो ये किसने लिखी थी, मुद्र राक्षस।
तो ये लिखी थी हमारे विशाखा दत्ता जी ने, विशाखा विशाखा दत्ता, ठीक है? तो ये चीज याद रखना, राइटिंग कौन, राइट बुक्स के नाम विद राइटर, ओके। यहीं पे फिलोसफी जान लो, न्याया फिलोसफी के फाउंडर थे गौतम, योगा के होते हैं पतंजलि फाउंडर, मीमांसा के हैं जैमिनी, वेदांता के हैं वज्रयाना। एक बार यहाँ पे नेक्स्ट पेज में लिख देती हूँ आपके लिए, फिलोसफी के साथ फाउंडर का नाम, ठीक है। जैसे कि योगा एंड योगा के फाउंडर हो जाते हैं पतंजलि। मीमांसा, मीमांसा फिलोसफी के फाउंडर हो जाते हैं जैमिनी। यहीं पे वेदांता पूछ ले, वेदांता फिलोसफी के फाउंडर थे भद्रयाना। सांख्य फिलोसफी के फाउंडर कौन है? तो इनके हो जाते हैं कपिला। यहीं पे पूछ ले वैशेषिका, यहाँ पे लिख लेते हैं वैशेषिका, तो इनके फाउंडर कौन थे फिलोसफी के? तो वो हो जाते हैं हमारे कणाद, ओके। यहीं पे न्याया फिलोसफी के फाउंडर कौन थे? न्याया, तो इसके फाउंडर थे गौतम, ठीक है। तो ये हो जाते हैं हमारे फिलोसफी के साथ फाउंडर भी कवर। अब हम अपने पोस्ट गुप्ता के बारे में पढ़ लेते हैं। पोस्ट गुप्ता, ओके, इससे पहले मैं बता देती हूँ पोस्ट गुप्ता थे, हमने लास्ट टाइम में देखा था गुप्ता किस तरीके से फोर्थ सेंचुरी में अपर स्टेज पे था एंड सिक्स सेंचुरी आते तक वो डिक्लाइन हुआ, ठीक है। यहाँ पे POST GUPTA PERIOD, ओके। यहाँ पे जानने वाली चीज है जो एक होता है नदर्न साइड और एक होता है साउदर्न साइड। तो नदर्न इंडिया में हमें देखने को मिलता है कि जब यहाँ पे पोस्ट गुप्ता पीरियड था तो यहाँ पे हो जाता है वर्धाना डायनेस्टी बोलो या फिर पुष्यभूति डायनेस्टी बोलो, यहाँ पे ये राइज करने लग जाती है, ठीक है। तो कौन सी डायनेस्टी की बात हो रही है? नदर्न साइड में हो रही है बात, पुष्य पुष्या भूति या फिर वर्धाना डायनेस्टी, ठीक है, जहाँ पे हम पढ़ेंगे हर्षवर्धन के बारे में। एंड यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी। एंड यहीं पे साउदर्न साइड कौन सा होता है? तो साउदर्न साइड हम पढ़ने वाले हैं चालुक्य ऑफ बदामी के बारे में एंड इसी के साथ साथ पल्लवास के बारे में भी पढ़ेंगे साउदर्न साइड में, ठीक है। पहले हम पढ़ लेते हैं अपना नदर्न साइड।
ओके, तो सबसे पहले हम नदर्न साइड कवर कर लेते हैं जो कि हमारी हो जाती है वर्धना डायनेस्टी। एंड यहाँ पे याद रखना इस डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो वर्धना डायनेस्टी के फाउंडर हो जाते हैं पुष्यभूति वर्धना, ठीक है। अब पढ़ लेते हैं इनके बारे में। जैसे कि नदर्न साइड में जो हमारे वर्धना डायनेस्टी थे, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट रूलर हो जाते थे हर्ष डायनेस्टी, मतलब हर्षा डायनेस्टी भी बोल लो। एंड यहाँ पे हम हर्षवर्धन के बारे में पढ़ने वाले हैं। King Harshvardhan was also known as Harsha. He was the son of Prabhakar Vardhana. तो ये किनके बेटे थे? प्रभाकर वर्धना के बेटे थे, जो कि फाउंडर है पुष्यभूति डायनेस्टी के। यहाँ पे जो मैंने फाउंडर बताया है ये आप इरेज कर लेना, ठीक है, यहाँ पे ये इरेज कर लेना एंड फाउंडर याद रखना। वर्धना डायनेस्टी के कौन है फाउंडर, तो वो हो जाते हैं हमारे प्रभाकर वर्धना, ठीक है, तो ये हो जाते हैं फाउंडर। एंड यहीं पे दिया गया है नेक्स्ट पे Harshavardhan is considered as one of the most prominent Indian emperor in seventh century AD and he built a huge empire that extended from north, northern west India till the Narmada in the south and northern to northern west and Narmada side तक यहाँ पे इनका बेहतरीन तरीके से एम्पायर देखने को मिलेगा, किस तरीके से एक्सटेंड करते गए हैं ये। एंड यहाँ पे इनका कैपिटल होता है, ये याद रखना, Kannauj. His reform and policies were religious and were always aimed at boosting a peace and prosperity of his people. Okay, यहीं पे आप इनके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं जानकारी, जैसे कि ये बॉर्न हुए थे 590 एडी में टू किंग, यहाँ पे हमने पढ़ा प्रभाकर वर्धना इनके फादर का नाम था, ठीक है। यहीं पे हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं, ही बिलोंग्स टू पुष्यभूति, जहाँ पे हम इनको कहते हैं वर्धना डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। ही वॉज हिंदू, वो लेटर एम्ब्रेस महायाना बुद्धिज्म, ठीक है। तो यहाँ पे महायाना बुद्धिज्म भी याद रखना। और इन्होंने मैरिड किया था, यानी इनकी शादी हुई थी दुर्गावती जी से। He had a daughter and two son. His daughter married a king of Vallabhi, whereas his son were killed by his own minister. Okay, next point, King Harshavardhan did were praised by Chinese Buddhist traveler Xuanzang in his writing. And अगर यहाँ पे देखें तो ये हो जाती है हर्ष, हाँ, हर्षवर्धन जी की बायो मतलब ऑटोग्राफी। ओके, तो किस तरीके से ऑटोग्राफ देते थे, मतलब क्या, म, क्या बोलूं मैं, किस तरीके से ये दिख रहा है, इतना बेहतरीन है, कोई शब्द भी नहीं समझ आ रहा क्या बोलूं। चलो इसी बात में नेक्स्ट पढ़ लेते हैं। अब पढ़ लेते हैं किस तरीके से इनका एसेंशन हुआ। जैसे कि आफ्टर प्रभाकर वर्धना जो इनके फादर थे, जब ये डेथ कर जाते हैं। His eldest son Rajyavardhan ascended to his throne of Thanesar. तो इनके जो बेटे होते हैं, बड़े बेटे, उनको थानेसर के थ्रोन पे बिठाया जाता है। हर्ष हैड अ सिस्टर जिनका नाम है राज्यश्री, वो was married to a king Grahvaman of Kannauj. And यहीं पे देखा जाए तो कन्नौज तो इनका कैपिटल था। एंड सनसंका the Garuda king killed Grama Grahavarman and kept Rajyashri prisoner. तो यहाँ पे देखा गया कि उनकी जो बहन थी जिनकी शादी हुई थी ग्रहवर्मन के साथ, उनको किस तरीके से गरुणा के किंग मारते हैं। एंड इनकी जो बहन थी यानी राजयाश्री जी थी या राजयाश्री जी थी, इनको ये कैद कर लेते हैं। हिज प्रोमिनेंट राज्य धर्म। और इस तरीके से जब ये कैद हो जाती है इनकी बहन, तो जो राज्यवर्धन थे ये जाते हैं लड़ने के लिए एंड वो वहीं पे डेड हो जाता है, ठीक है, उनको मार दिया जाता है। तब वो सिक्सटीन की उम्र में होते हैं हर्षवर्धन, उनको थ्रोन पे बैठाया जाता है, ठीक है। तो ये थोड़ा स्टोरी बैकग्राउंड है, जान लेना, क्वेश्चन कभी आएगा नहीं कि वो इनके पहले वाले जो थे वो किस तरीके से मरे, ये कभी पूछा नहीं गया है, ठीक है। बस ये याद रखना एक स्टोरी कि जो प्रभाकर वर्धन जी थे उनके बेटे थे राज्यवर्धन, ठीक है, जो बड़े बेटे थे। इनकी जो बहन थी राज्याशी, उनका शादी हुआ था ग्रहवर्मन के साथ और ग्रहवर्मन को मारा था गरुणा किंग ने। जब मार गिराया था तो उनकी जो बहन थी उनको ले गए थे कैदी बना के, और जब ये राज्यवर्धन गए थे इनको छुड़ाने के लिए तो उनकी डेथ हुई थी at the age sixteen years. Harshvardhan throne पे बैठे थे, ठीक है। He vowed at average avenge his young his brother mother and also rescue his sister. तो ये जाते हैं अपनी बहन को वहाँ से निकाल के भी आते हैं। He formed an alliance with Bhaskaraman the Kumaran king, इनके साथ ये अलायंस भी बनाते हैं किस तरीके से। Harsha and Prabhakar marched against Sasanka, Sasanka, okay, Sasanka वही जो गोंडा किंग थे वहाँ पे। तो ये सारी चीजें याद रखना, ये थोड़ा बैकग्राउंड हो गया। और पहली चीज तो माफ करना, बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होंगे यहाँ पे संस्कृत के जो कि मैं बोलने में थोड़ी गलत होंगी, ठीक है। अब हम पढ़ लेते हैं empire of Harsha king Harshavardhan के बारे में। ऑन एक्वायरिंग कन्नौज, कन्नौज तो इनका कैपिटल था ही। Harsha united two kingdom of Thaneshwar, तो यहाँ पे उनको थानेसर भी मिला एंड कन्नौज भी मिला, यहाँ पे उनका कैपिटल था Kannauj. After the fall of Gupta, जब गुप्ता डिक्लाइन हुआ, हमने देखा पोस्ट गुप्ता में northern of divided into many small kingdom, northern side जो है बहुत सारी स्मॉल किंगडम्स में बट गया। Harsha was able to unite many of them and Harsh बहुत ही अच्छी तरीके से जब ये बिखर गया तो उसको एक साथ जोड़ने की कोशिश भी करते हैं। He had under his control of Punjab and central India. After Sasanka death, Sasanka death वही जो कि बहन को ले गया था। He annexed Bengal.
वहाँ पे वो बंगाल भी जीत लेते हैं, बिहार भी जीत लेते हैं, उड़ीसा भी जीत लेते हैं। He also defeated a Vallabhi king in Gujarat. Okay, and यहीं पे नेक्स्ट बात करें, यहाँ पे वल्लभी किंग को मार गिराते हैं and Vallabhi king and Harshavardhan came to a truce by marriage between Harsha daughter and Vallabhi king Dhruva Bhatta. यानी हर्षवर्धन, हर्षवर्धन जी जो थे उनकी जो बेटी थी उनका मैरिज किससे होता है? वल्लभी किंगडम से। However Harsha plans to conquer land, uh, lands to a southern were hammered when Chalukya king Pulakeshin II defeated Harsha in six thirty, 618 to 619 AD. He sealed Harsha's southern territory limited as a Narmada river. There were two type of territory जहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। One was directly under him and दूसरी जो थी वो उनके फ्यूडेटरीज के अंडर थी, ठीक है। जो डायरेक्ट थी वो हो जाता है सेंट्रल बंगाल, कलिंगा, गुजरात, राजपुताना एंड जो फ्यूडेटरीज के पास थी वो था जलंधर, कश्मीर, कुम-, कुमार रूपायन, नेपाल। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं अब हम जब हुंग सांग विजिट करते हैं। क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेते हैं हुंग सांग, यानी UPSC का तो फेवरेट क्वेश्चन है कि हुंग सांग किसके दरबार में आए थे, तो याद रखना हुंग सांग जो थे ये हमारे हर्षवर्धन के दरबार में आए थे, ठीक है। यहीं पे फा हैन हमने चंद्रगुप्ता में पढ़ा। आ, अब पढ़ लेते हैं Harsha was a great patron of art, he himself was an accomplished writer. तो यहाँ पे इनको आर्ट के साथ साथ राइटिंग का भी शौक नजर आ रहा है। He is created with a Sanskrit work, जैसे कि इन्होंने अपना काम भी दिखाया है, रत्नावली हो गया, प्रियदर्शी हो गया, नंग नागानंदा हो गया, ठीक है। यहीं पे बात करें Banabhatta was his court poet. कभी पूछ ले कि इनके कोर्ट, कोर्ट पोएट कौन थे, तो वो थे Banabhatta. And he compose the Harsha Charita which gives on account of Harsha life and this. Bana Bhatta ji ने क्या किया है, हर्ष चरिता इन्होंने ही लिखी है, जहाँ पे बताते हैं हर्षवर्धन के लाइफ के बारे में। Harsha generously supported a Nalanda university. He had a good tax structure, जैसे कि one fourth of all the taxes collected were use for charity. बताओ वन फोर्थ ये चैरिटी में दान करते थे and for cultural purpose. Harsha was a competitive military, बहुत ही अच्छी तरीके से मिलिट्री हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव वगैरह सारी चीज़ों को इन्होंने कंपाइल करके, अ, पावर डिस्ट्रीब्यूट करके रखा था, ठीक है। कहीं पे भी कोई, अ, गैप नहीं दिख रहा था। Harsha was a last king to rule over a vast empire in India before invasion by a Muslim. Harsh ही एक लास्ट ऐसे किंगडम थे जिन्होंने बहुत ही, अ, वास्ट एम्पायर खड़ा किया मुस्लिम से पहले, ठीक है। एंड जब हम आगे पढ़ेंगे किस तरीके से मेडिवल इंडिया आया, यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं। मेडिवल इंडिया में हम पढ़ेंगे कि, अ, मुगल एम्पायर कैसे आया, ठीक है, ये सारी चीजें बाद में देंगे। अब हर्षा के डेथ की बात कर लेते हैं। Harsha died in 647 AD after reigning 41 years, यानी 41 इयर्स तक जब ये रूल कर रहे थे, हमने ऊपर देखा था एट द एज 16 ही इन्हें थ्रोन पे बैठा दिया गया था। Since he died without any heirs, his empire.
तो हम देखते हैं कि ये लास्ट में जो है 647 में डेड कर गए हैं। अब नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर के बारे में, ठीक है, किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन था, किस तरीके से एम्पायर को इन्होंने जमा रखा था। It is said the Harshvardhan empire reminded many of a great Gupta's empire, okay, and his administrator was similar to that of administrator of Gupta's empire. यहाँ पे हमें कोई भी स्लेवरी यानी कैदी देखने को नहीं मिला है। यहाँ पे good took care of poor होता था, ठीक है। यहीं पे बात करें बहुत सारे ऐसे टेक्स्ट है जहाँ पे हर्षवर्धन के बारे में लिखा गया है कि उनको नोबल एम्परर मिला था, किस तरीके से हर लोग को खुश रखते थे, ठीक है। He did not impose heavy tax, इन्होंने हैवी टैक्स इम्पोज किया भी नहीं था और हमने ऊपर ही पढ़ा कि वन फोर्थ वो चैरिटी में भी दान करते थे। और यहीं पे उनका कैपिटल कन्नौज था जो कि अभी देखा जाए तो यूपी में पड़ता है। Attract many art, attract many artisans, poet, religion leaders वगैरह यहाँ पे कन्नौज में हमें देखने को मिलेंगे। यहीं पे आर्ट एंड एजुकेशन की बात करें तो हमने देखा कि हर्षवर्धन को चाहे वो आर्ट हो या राइटिंग हो दोनों में ही मतलब क्या बोलूं, दोनों में ही उनको अच्छा लगता था, ठीक है। हिम यहीं पे लिखा गया है Harsha was a patron of both art and education, he himself was an author और उन्होंने तीन किताबें लिखी है जो कि संस्कृत में है, जैसे कि तीन प्लेज है, नागानंदा, रत्नावली एंड प्रियदर्शिका। कभी एग्जाम में आ जाए कि ये चीजें कितने लिखी है तो याद रखना हर्षवर्धन जी ने लिखी है। वन फोर्थ देख लिया। यहीं पे हमने बात कर ली हुंग सांग जी इनके टाइम पे आए थे, ठीक है। एंड ये नालंदा यूनिवर्सिटी भी इन्होंने विजिट किया है, ये भी याद रखना। यहीं पे हम बात कर ले नालंदा के बारे में। Nalanda had around ten thousand students and two thousand teachers. And यहीं पे Vedas, Buddhist, philosophy, logics, urbans, ये सारी चीज़ों के बारे में पढ़ाई होती थी। जहाँ पे मैंने बताया है कि जब यहाँ पे आग लगा दिया जाता है तो तीन महीने लगे हैं बुक्स जलने में, यानी बहुत ही बहुत सारे बुक होंगे, है ना। A famous Indian writer and a poet named Banabhatta served as a Asthana Kavi. तो बना भट्टा के बारे में हमने ऊपर भी पढ़ा है, जिन्होंने हर्षवर्धन पे बायोग्राफी भी लिखी है, ठीक है, हर्षचरिता। एंड इनको as a served as a Asthana Kavi भी बोला गया है, यानी primary poet of a kingdom, ठीक है। तो ये चीज याद रखना, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज मैंने जहां जहां पे मैंने आपको अंडरलाइन कराया बस वो की पॉइंट्स अपने कॉपी में जरूर लिख लिया करो, वहीं से पढ़ा करो। जरूरी नहीं है कि आप रोज, क्योंकि जब आप एग्जाम देने जाओगे तो इतने बड़े पैरा पैराग्राफ तो पढ़ नहीं पाओगे, तो इसलिए जो पॉइंट्स होते हैं ना वही ज्यादा जल्दी याद भी होते हैं और वहां पे भी वही पॉइंट्स याद आते हैं, पूरे लाइंस तो कभी याद आएंगे नहीं। मेंस का हो तो समझ आता है कि हाँ ये सारी चीजें याद रखनी है। सोसाइटी एंड रिलीजन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे कास्ट सिस्टम देखने को मिलेगा, ठीक है, प्रिवेलेंट थे among Hindus. They were divided into four का, जो कि हमें पता ही है, ब्रह्मा, वैश्य, शूद्र, क्षत्रिय, Shudras इन सब में देखने को मिले हैं, ठीक है। एंड यहीं पे बात करें स्टेटस ऑफ वुमेन का, तो status of women decline as compare to liberal era of earlier. तो यहाँ पे स्टेटस ऑफ वुमेन भी कम देखने को मिला है। जो सती प्रथा था वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन था और विडो रीमैरिज तो यहाँ पे होता ही नहीं था अलाउ। हाँ, विडो रीमैरिज एंड सती प्रथा दोनों समझते हो आप लोग, है ना। Harsha was a worshipper of Shiva in the beginning, but later वो बन जाते हैं महायाना बुद्धिस्ट, ठीक है। यहीं पे हमने बात कर लिया, नदन साइड में हो गया खत्म वर्धना डायनेस्टी। अब हम अब हम आ गए हैं साउदर्न साइड में, ठीक है। एंड साउदर्न साइड में हमें पढ़ना है चालुक्य के बारे में एंड साथ ही साथ पल्लवास के बारे में। चालुक्य के बारे में एक चीज याद रखनी है, सिक्स टू ट्वेल्थ सेंचुरी दे रखा है। यहाँ पे तीन चालुक्य की बात हो रही है, जैसे कि बादामी चालुक्य एक ईस्टर्न साइड है, एक वेस्टर्न साइड है, ठीक है। तो हम पढ़ने वाले हैं अभी बादामी भी पढ़ लेंगे, अगर इसी के साथ साथ सारी चीजें भी देखेंगे कवर करने को, ठीक है। यहीं पे बादामी चालुक्य देखिए, the earliest Chalukyas with their capital at Badami. यहाँ पे बादामी चालुक्य क्या कहते हैं, यहाँ पे इनका जो कैपिटल है ये बादामी था, यानी वतापी, जो कि हमने सिक्सटीन महाजनपदास में भी पढ़ रखा है। तो यहाँ पे ये देख लेना, जैसे ईस्टर्न साइड में हमें पुलकेशिन सेकंड के बारे में पढ़ने को मिलेगा, किस तरीके से यहाँ पे इनका डेड होने के बाद राइज हुआ eastern side, then western side में हमें देखने को मिला बादामी चालुक्य का क्या चीज था, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे चालुक्य डायनेस्टी में। Chalukya dynasty reach its peak during the reign of Pulakeshin second. जब पुलकेशिन सेकंड थे तो यहाँ पे चालुक्य डायनेस्टी ऊंचे स्तर पर देखने को मिलेगा, ठीक है। His grandfather Pulakeshin one had created an empire around Vatapi. Pulakeshin second subjugated the Kadambas, Gangas of Mysore and Mauryas of North Konkan and the latest of Gujarat. यहीं पे बात करें, he also succeeded in getting submission from Chola, Cheras, Pandyas king. यहाँ पे जब हम संगम संगम एज पढ़ेंगे तब हम चोला, चेरा, पांड्या के बारे में भी पढ़ेंगे। He had also defeated King Harsha of Kannauj and Pallavi King Manendra Varman. तो महेंद्र वर्मन एंड हर्षवर्धन को भी इन्होंने डिफीट कर दिया था। यहीं पे बात कर लेते हैं इनके रूलर की। चालुक्य में कौन कौन से रूलर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सबसे पहली चीज तो याद रखना कि इनके सबसे पहले रूलर कौन थे, वो हो जाते हैं जया सिम्हा, ठीक है। जया सिम्हा, ये हो गया स्टार लगा के याद। नेक्स्ट चीज याद रखना, पुल पुलाकेसिन वन, यानी पुलाकेसिन वन कौन है, जो कि founded empire with his capital at Vatapi, ठीक है, जिन्होंने कैपिटल निकाला वतापी। एंड यहीं पे इन्होंने परफॉर्म किया अश्वमेधा। एंड अश्वमेधा हमने एक और बार पढ़ा है कि टू हाउसेस सेक्रीफाइसेस किन्होंने किया था, वो भी कमेंट सेक्शन में बताना। यहीं पे बात कर लेते हैं, कीर्ति वर्मन आते हैं नेक्स्ट, कीर्ति वर्मन वन जो कि बेटे होते हैं पुलकेसिन वन के, इन्होंने आ, को Konkan side and northern Kerala side भी एक्वायर किया, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट आ जाते हैं मंगला मांगलेशा, और ये कौन थे, ये ब्रदर थे कीर्ति वर्मन के, यानी ये बेटे थे पुलकेसिन वन के। एंड इन्होंने भी कदम्बाज एंड गंगास के साइड को कब्जे में लिया। और ये मारे जाते हैं अपने ही नेफ्यू के द्वारा एंड सन ऑफ कीर्तिवर्मन, जो कि होते हैं पुलकेशिन सेकेंड, और ये हो जाते हैं इंपॉर्टेंट। पहली चीज तो सारी चीजें याद रखने की जरूरत है नहीं, ये याद रखना कि जया सिम्हा कौन था, पुलकेशिन वन के बारे में याद रखना। और अब हम बढ़ने वाले हैं, अगर क्वेश्चन पूछ ले कि पुलकेशिन किनको मार के, मतलब किसको मार के बने थे थ्रोन, किसको मार के थ्रोन लिया था, तो वो हो जाते हैं हमारा मंगालेशा, ठीक है, ये चीज याद रखना। एंड नेक्स्ट बात करने वाले ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनके बारे में तो बहुत सारे स्टार लगा लेना। इनका अराउंड एरा देखा जाए तो 609 से लेके 642 एडी तक। Greatest of a Chalukya king कहते हैं इन्हें, ये भी याद रखना। एक्सटेंडेड अ चालुक्य रूल और to most part of a Deccan, Deccan के साइड इनका योगदान ज्यादा था, इसलिए साउदर्न साइड में भी आते हैं। His birth name was Iraya, Iraya इनका बर्थ नेम था। Information about him is obtained from Aihole inscription, यहाँ पे अहोल इंस्क्रिप्शन याद रखना। अहोल इंस्क्रिप्शन में किसका जिक्र है, तो वो हो जाता है हमारे पुलकेशिन सेकंड, ना कि वन। एग्जामिनर जानबूझ के पुलकेशिन वन भी देगा, सेकंड भी देगा, ठीक है, तो याद रखना पुलकेशिन सेकंड। आ, ये पे बात करें, this poet inscription was written by his poet, his court poet जो कि होते हैं रवि कीर्ति इन संस्कृत। इनके बारे में जो इंस्क्रिप्शन लिखी गई है आहोल इंस्क्रिप्शन में, यहाँ पे इन्हीं के जो कोर्ट के पोएट हैं उन्होंने लिखी है, जो कि है रवि कीर्ति, ठीक है। कैनेडा इंस्क्रिप्शन, यहीं पे जांग जुंग जांग जो है विजिटेड हिज किंगडम, ये वही जन है जो कि हर्षवर्धन में भी गए थे, ठीक है, जो हमने हर्षवर्धन पढ़ा था, जो कि हुइंग सांग थे ना, यही है लिखा हुआ, यहाँ पे लिख देती हूँ आपके लिए, जो हमने हर्षवर्धन में पढ़ा था ह्यून सांग, ठीक है, तो इन्हीं का दूसरा मतलब इन्हीं का नाम है ये। Visited his king, he has praised Pulakeshin second as a good and authoritative king. यहाँ पे इनकी तारीफ हो रही है। Through a Hindu he was tolerance of Buddhist and Jainism. He conquered almost entire southern central India. He is famous for stopping northern king Harsha in his track while he was trying to conquer southern part of country. He had defeated a Pallava king Mahendra Varman one. तो पुलकेशिन वन ने महेंद्र वर्मन वन को भी डिफीट किया। एंड इसी के साथ साथ हमने देखा ऊपर वाले स्लाइड में जैसे कि उन्होंने महेंद्र वन को भी किया था और साथ ही साथ हर्षवर्धन जी को भी किया था डिफीट, ठीक है, ठीक है, ये चीजें याद रखना। एंड यहीं पे बात करें for the next thirteen years Badami remained under Pallava control. तो थर्टीन ईयर्स तक बदामी जो था वो पल्लवा के कंट्रोल में था। Pulakeshin second receive a Persian mission as depicted in an Ajanta cave painting. He maintained diplomatic relation with the king Persia Khusro second. तो ये भी याद रखना, ठीक है।
यहीं पे बात करें इनकी death, his death saw a lapse in Chalukya power. तो इनके डेथ के बारे में जिक्र ना करते हुए नेक्स्ट बढ़ते हैं विक्रमादित्य। यस, विक्रमादित्य ये कौन थे? पुलकेशिन सेकंड के बेटे थे। एंड इनके बारे में ज़्यादा ना पढ़ते हुए आगे बढ़ते हैं कीर्ति वर्मन के बारे में। बस ये याद रखना विक्रमादित्य जो थे वो पुलकेशिन सेकंड के बेटे थे एंड दूसरे उनका कैपिटल था पल्लवास, ठीक है। अ, मतलब सॉरी द कांची जो था वो था कैपिटल ऑफ पल्लवास। एंड यही नेक्स्ट बात कर लेते हैं कीर्ति वर्मन सेकंड के बारे में, the great great grandson of Vikramaditya. And ये हो जाते हैं हमारे लास्ट रूरल ऑफ चालुक्य। हमने पढ़ा चालुक्य डायनेस्टी में कौन कौन थे, तो चालुक्य डायनेस्टी में सिर्फ पुलकेशिन सेकंड वन को याद रखना है एंड सेकंड को याद रखना है, इससे ज्यादा कुछ याद मत रखना, ठीक है, भूल जाओ। एंड लास्ट बस याद रखना कीर्ति वर्मन। अब बात कर लेते हैं इस टाइम में एडमिनिस्ट्रेशन कैसे था। तो Chalukya had great maritime empire, यानी जब यहाँ पे आप साउदर्न साइड देखोगे भी तो यहाँ पे तो आपको ओशियन देखने को मिल ही रहा है, तो यहाँ पे मैरीटाइम पावर को भी इन्होंने अच्छे से संभाल रखा था, ठीक है, यहाँ पे किया था। एंड इसी के साथ साथ देखिए they also had well organised army, यहाँ पे आर्मी भी देखने को मिली है, मैरीटाइम पावर भी देखने को मिला है। Through a Chalukya king were Hindu and बाद में वो बुद्धिज्म एंड जैनिज्म में भी देखने को मिला है contribution. Saw great development in Kannada and Telugu language, ये भी याद रखना। जहां जहां मैं अंडरलाइन करूं बस वो वो पॉइंट आपको लिखने हैं। Sanskrit along with the local language thrive and inscription dated seventh century mention Sanskrit as a language of elite whereas Kannada was a language of the masses. ये इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट पढ़ते हैं बादामी चालुक्य के बारे में, जो कि हम पढ़ रहे थे। More than 150 monuments attributed to the Badami Chalukya and built between 450 and 700 remains of Malaprabha basin in Karnataka, ठीक है, जहाँ पे हमें देखने को मिला इन्होंने 150 अराउंड मॉन्यूमेंट्स बनाए हैं एंड कितने सारे ये चीजें बनाई हैं बादामी चालुक्य के एट्रीब्यूट करते हैं, चाहे वो 450 अराउंड 700 हो। यहीं पे बात कर लेते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, रॉक का टेम्पल ऑफ पत्ताडकल, ये है उसकी फोटो, याद रखना कैसे रॉक कट करके बनाया, ठीक है। यहीं पे UNESCO world heritage site Badami and Aihole constituted their most celebrated monument. This marks the beginning of Chalukya style of architecture and a consolidation of southern India style. Next बात कर लेते हैं यहीं पे अहोल और दुर्गा टेम्पल देखने को मिल रहा है, सिक्स सेंचुरी में बना है। लख खान टेम्पल भी देखने को मिलेगा, मगुथी टेम्पल भी देखने को मिलेगा। यहीं पे साथ साथ हुइचिमा, बहुत सारे टेम्पल्स के नाम है जो कि याद रखने की जरूरत नहीं है, बस यहाँ पे आ, लड़खान टेंपल याद रखना, दुर्ग टेंपल याद रखना, बदामी केव टेंपल याद रखना, ठीक है। ये हमारे एग्जाम्पल्स है चालुक्य आर्ट के। अब यहीं पे बढ़ते हैं हम पल्लवास के बारे में, ठीक है। तो पल्लवास के बारे में पढ़ लेते हैं, क्या ब्यूटीफुल टेंपल देखने को मिल रहा है, यानी यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से आर्ट की चीज़ें स्टार्ट होगी। किस तरीके से थ्री डी शेप बोलो या फिर टू डी शेप बोलो, इस तरीके से हमें आर्ट देखने को मिलेगा। जब हम आर्ट एंड कल्चर की क्लास करेंगे तब हम फिर से ये चीज़ें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसलिए ज़्यादा लोड मत लेना, आसानी भाषा में, आसान भाषा में हम कवर करेंगे। और एशियंट तो हमारा बहुत जल्दी कवर होने वाले हैं, इसके बाद हम मेडिवल भी स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके बाद हम एक क्लास लेंगे, वो चोलास चेरास के बारे में होगा, एंड देन हम मेडिवल के बारे में पढ़ेंगे। यहीं पे हम बात कर लेते हैं पल्लवास के बारे में। Simha Vishnu defeated Kalabhras and inaugurated a rule of imperial Pallavas. तो हम देखेंगे किस तरीके से पल्लवा जो साउदर्न साइड था यहाँ पे आ, आगे बढ़ते हुए नजर आए। यहाँ पे दो जो महेंद्र वर्मन थे एंड नरसिम्हम वर्मन वन, इनकी वजह से हमें पल्लवा पावरफुल देखने को मिलेगा। Throughout their reign they were in constant conflict with the Chalukya of Vatapi, Badami in the northern side and the Tamil kingdom of Cholas Pandyas. तो पल्लवा जो थी ये मान के चलो कि बीच में थी, आगे को इनके सामने मतलब यहाँ पे देख लेते हैं, ये है पल्लवा, ठीक है। यहाँ पे नॉर्दर्न साइड में चालुक्य और बदामी देखने को मिलेगा। यहाँ पे कौन था, यहाँ पे जो तमिल किंगडम थे जो कि हमारे चोलास या फिर पांड्यास थे, तो ये यहाँ पे थे। तो इस तरीके से देखने को मिलेगा कि इस तरीके ऊपर की साइड से इनका जोर था एंड दूसरे साइड से दूसरे किंगडम का जोर था, ठीक है। फिर भी ये सामने डट के खड़े रहते बीच में। यही भी बात करें Pallavas establish their authority over south, जैसे साउथ आंध्र प्रदेश हो गया, नॉर्थ तमिलनाडु हो गया, एंड यहाँ पे with the capital at Kanchi, capital Kanchi, ठीक है, ये चीज याद रहेगी। कांची, कांची क्या, under them become an important temple town and a centre of trade and commerce, यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये भी नेक्स्ट बात कर लेते हैं, ये आपको मैप देखने को मिलेगा किस तरीके से यहाँ पे चालुक्य डायनेस्टी था, यहाँ पे पल्लवाज है, चेराज है, पांड्याज है, ठीक है, यहाँ पे पुष्यभूति, ये सारी चीज़ों हमने पढ़ी है, ये आपको एक मैप के जरिए दिखा दिया है। अब बात कर लेते हैं पल्लवाज ऑफ कांची, यहाँ से जो होता है मेन सीरीज स्टार्ट, ठीक है, जिसका हमें पता है कैपिटल क्या है, तो कभी पूछ ले पल्लवास का कैपिटल है कांची। यहीं पे चालुक्य के क्या था, बदामी। इनका एरा देख ले, पीरियड एरा, तो 575 से लेके 879, 897 एडी तक। Okay, Pallavas are noted for their patronage of Hindu temple architecture. तो पल्लवास का नाम सबसे ज्यादा हमें हिंदू टेक्चर हिंदू टेंपल आर्किटेक्चर में देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे से two D three D shapes देखने को मिलेंगे। By a time of Pallava southern India was constituted by two kingdom, जो कि हमने देखा ऊपर में था चालुक्य एंड नीचे में हमें देखने को मिलता तमिल किंगडम। यहीं पे बात करें, यहाँ पे जो सबसे पहले रूलर थे वो हो जाता है सिम्हा विष्णु। ये होते हैं real founder of Pallava dynasty के। एंड यहीं पे बात करें तो ये डिफीटेड कलाभेस जो कि हमने ऊपर पढ़ा, यहाँ पे इनको डिफीट करते हैं एंड अपना पल्लवा डायनेस्टी खड़ा करते हैं। दूसरी चीज रॉयल टाइटल देखा जाए तो इनको कहा जाता है अवनसिंहम, यानी लायन ऑफ अर्थ या फिर ये, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट बात करें तो कोर्ट पोएट कौन थे इनके, तो इनके हो जाते हैं भैरवी। एंड इन्होंने भैरवी जो थे इन्होंने बुक लिखी थी कीरत अर्जुनिया, तो ये भी याद रखना, इसका क्या मतलब duel between Shiva and Arjuna, तो इसके बारे में ये चार पॉइंट याद रखना। एंड भैरवी के बारे में याद रखना, इन्होंने ये बुक लिखी थी। एंड यहीं पे बात आ जाती है नेक्स्ट महेंद्र वर्मन वन, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Under him Pallavas become a major political power. And यहाँ पे इनके बहुत सारे टाइटल्स हैं, जैसे कि मता विलासा, एडिक्टेड टू प्लेजर, ठीक है, गुना भरता, वर्शियस, यहीं पे बहुत सारे टाइटल है, बस एक बार इसको रीड आउट कर लेना, जरूरी नहीं है सारी चीजें याद रहे। ये बैटल ऑफ पुल पुल्लर रूल याद होगा तो killed by Chalukya king Pulakeshin second, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। ये पे नेक्स्ट बढ़ते हैं अब तमिल लिटरेचर की बात करें तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा तमिल लिटरेचर होती है वो फ्लरिश करने लगी थी। एंड यहाँ पे संस्कृत सितार भी हमें देखने को मिला है, जैसे कि माता विलसा जो है ये किसने लिखी है, महेंद्र वर्मन सेकंड सॉरी वन ने लिखी है। यहीं पे महेंद्र स्टाइल को देखा जाता है, he added a new style to Dravidian architecture. Okay, यहीं पे बस इन चीजों को ना रीड आउट करना ज्यादा जरूरी नहीं है माथा पच्ची करने की। यहीं पे भागवत तजुर करके तो रिटर्न बाय बोधाया बोधयान। ओके, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये तो हो गया हमारे महेंद्र वर्मन जी के बारे में। अब आ जाते हैं इम्पोर्टेंट नरसिम्हन वर्मन वन, ठीक है। He is considered greatest Pallava ruler. इनको टाइटल दिया गया था ममाला। कभी कभी क्वेश्चन आता है ममाला किस कहते हैं, तो वो नरसिम्हम नरसिम्ह वर्मन वन को कहते हैं। ग्रेट वॉरियर इसका मतलब होता है। एंड यहीं पे बात करें, he defeated and kill Chalukya ruler Pulakeshin second, यानी पुलकेशिन सेकंड को किसने मारा था, नरसिम्हम वर्मन वन ने मारा था, ये चीज याद रखना है। Destroy and Chalukya capital Vatapi, he took का टाइटल वतापी कोंडा, तो वतापी कोंडल किससे कहते हैं, तो ये भी हमारे नरसिम्हा वन को कहते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने पुलकेशिन सेकंड को मारा एंड उनका जो कैपिटल था वतापी उसको आ, कब्जे में ले लिया, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं महाबलीपुरम के बारे में। तो यहाँ पे इनका जो पोर्ट सिटी था ये महाबलीपुरम था। सेवन रत्नास थे, हमने ऊपर में बहुत से वीडियो में पढ़ा कि वहां पे द्वार में उनके दरबार में नाइन रत्नास थे, लेकिन इनके में सेवन रत्ना टेम्पल देखने को मिलेगा। यहीं पे चोला, छेरा, पांड्यास भी देखने को मिलेंगे, जो कि आगे वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे इनके बारे में। साइलेंट इन्वेंशन भी देखने को मिलेगा, जो कि श्रीलंका के साइड से आएगा।
एंड हुआंग सांग जो थे, ये जो चाइनीज़ ट्रैवलर थे, वो भी विज़िट करते हैं इनके दरबार में, ठीक है? विजिटेड कांचीपुरम। ओके तो इनके बारे में जो क्या क्या चीज़ें याद रखनी है, सबसे पहला पॉइंट कि इनको कहा जाता है ग्रेटेस्ट पल्लवा रूलर, दूसरी चीज़ इनको टाइटल दिया गया है, तीसरी चीज़ इन्होंने इसको मार गिराया एंड नाम ली टाइटल एक्वायर किया वटापी कोंडा। एंड इनका जो पोर्ट सिटी था वो क्या था? तो फोर्थ ये इनके सेवन रथ टेंपल। सेव मैंने यहाँ पे सेवन रत्ना बोल दिया था, सॉरी, यहाँ पे याद रखना सेवन रथ टेंपल जो बनवाया था इन्हीं के द्वारा बनवाया गया है, ठीक है, सेवन रथ टेंपल। इसकी फोटो मैंने शायद डाली हुई है, एक मिनट, ओके, एक बार सेवन रथ टेंपल दिखा देती हूँ। इस तरीके से ये मैंने फोटो डाली है शायद, ठीक है, तो ये चीज याद रखना। तो सेवन रथ टेंपल जो था किसके द्वारा बनवाया गया था? नरसिम्हा वर्मन वन के बारे वन के द्वारा बनवाया गया। तो इसके बारे में ये हो गया। एंड इसी के साथ साथ हुंग सांग के बारे में याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सेकंड के बारे में, नरसिम्हम वर्मन सेकंड, जिनको राजमला कहते हैं। ऊपर वाले को क्या कहते थे? ममाला, एंड यहाँ पे है राजमला। यहीं पे बात करें, इन्होंने बैटल रहा है चालुक्य के साथ and Pallavas came to under head. He sent embassies to China. He is created the construction of Shore temple and Kailashnath temple. तो यहाँ पे नरसिम्हम सेकंड के बारे में सिर्फ ये याद रखना, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कैलाशनाथ टेंपल किसने बनवाया था, तो ये याद रखना, इसी के साथ साथ शोर टेंपल याद रखना, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर की बात कर लेते हैं। The religion revival of this period gave an impetus to architectural activity. The contribution of Pallavas, ये हमारा सेवन रथ ही है, सेवन रथ टेंपल में ऊपर ढूंढ रही थी, मुझे मिला ही नहीं। चलो सेवन रथ टेंपल याद रखना यही है। एंड यहाँ पे हमने देखा सेवन रथ टेंपल नरसिम्हम वर्मन वन के टाइम पे बनवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीजें लिखा गया है, यहीं पे सेवन रथ था एंड यहाँ पे फाइव रथ भी देखने को मिलेगा, ठीक है। फाइव रथ पॉपुलरली कॉल्ड पंच पंडवा रथ, एंड वो हमारा हुआ ममालापुरम में, ठीक है। यहीं पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं जो हमने पढ़ा कि कैलाशनाथ टेंपल देखा ना हमने, किसने बनाया? नरसिम्हम सेकंड ने बनाया। तो ये हमारा बना है कांची में, इस तरीके से देखने को मिले। एंड यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा किस तरीके से पेंटिंग थी on the cave of Sittanavasal, ठीक है। तो यहीं पे ये होता है हमारा चैप्टर खत्म, जहाँ पे हमने बहुत ही अच्छे से कवर किया है। हमने पहले इन स्क्रिप्ट के बारे में पढ़ा कि कौन से स्क्रिप्ट पे किस किस की आ, किस किस किंगडम के बारे में लिखा गया है, ठीक है।
हमने देखा जैसे समुद्रगुप्ता की ज़िक्र कौन-कौन से इंस्क्रिप्ट पे है, यहीं पे हमने बाद में कवर किया कि कौन से राइटर कौन सी बुक लिखी है, ठीक है। यहीं पे हमने फिर फिलोसफी के बारे में जाना, देन हमने देखा पोस्ट गुप्ता पीरियड के बारे में कि नॉर्दर्न साइड में कौन थे, साउदर्न साइड में चालुक्य एंड पल्लवास थे। एंड नेक्स्ट क्लास में जो हम पढ़ने वाले वो हो जाते हैं हमारे most important the early history of South India, यानी हम यहाँ पे संगम एज की बात करेंगे, हम पढ़ेंगे कैसे पांड्यास, चोलास, चेरास थे, ठीक है। एंड उसके बाद ये हमारा एशियंट का फिर लास्ट एक और वीडियो होगा, उसके बाद हम स्टार्ट करने वाले हैं मेडिवल इंडिया। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you so much.